हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टो शिवास कलेक्शन फ्रेंज आज हम बहुत ही जबरदस सा खुशका चावल जिसे फ्राइड राइस भी कहते हैं बनाने जा रहे हैं तो इसको बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक बड़ा बाउल बासमती चावल जिसे मैंने एक डेड़ घंटे के लिए धोके अच्छी तरह से भीगा दिया है अब इसको बनाने के लिए मैंने प्रेशर कुकर ले लिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच बड़े चम्मच आप देख रहे होंगे तेल तेल दो बड़े चम्मच इस तरह डालने से जो मेजरमेंट है तेल का बिलकुल परफेक्ट रहता है ना तेल ज्यादा होता है ना कम रहता है ये खड़े मसाले जीरा, काले मिर्च, लॉंग, बड़ी लाइची और दो तेज़ पत्तली है मैंने इसको हम तो हलका सा सौटे करेंगे जब ये थोड़ा सा सौटे हो जाए तो मैंने दो प्यास ऐसे पतली-पतली स्लाइसली कट कर ली है वो हम डालेंगे और उसको ब्राउन करेंगे इसको चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और चलाते जाएंगे और low flame पे ही हम इसको अच्छी तरह से brown होने देंगे ये देखे ब्राउन होना शुरु हो गई है अभी और brown होईगी ये देखे जब इतना ये brown हो जाए फिर हम इसमें एक बड़ी हरी मिर्च पतला पतला छोटा छोटा काटके डाल देंगे इससे बहूत अच्छा फ्लेवर आ जाता है इसको भी हम थोड़ा सा सौटे करेंगे हलका सा इसे हमें पकाना है और देखना है हमारा प्यास भी अच्छा ब्राउन हो जाए और हलकी सी हरी मिर्च भी पख जाए जब ये हलका सा पक जाए हरी मिर्च और ब्राउन प्यास हो जाए अच्छी तो फिर हम इसमें से आधी प्यास निकाल लेंगे और आधी कुकर में रहने देंगे ये देखिए और इसमें हम डाल लेंगे एक बाउल पानी इसी कटोरी से मैंने चावल ना पा था तो उसी कटोरी से मैं पानी डाल रही हूँ क्योंकि मेरा चावल दो घंटे भीग चुका है अगर आपका चावल भीगा नहीं है तो आप एक कटोरी चावल में दो कटोरी पानी डाले फिर मैं डाल रही हूँ नमक वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और डाल रियो में गरम मसाला वन फोर चम्मच वो भी हमको हलका सा गरम मसाला डालना है फ्लेवर के लिए बस हम इन सबी चीजों को अची तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर हम डालेंगे इसमें चावल चावल जिस पानी में हमने बिगाया था उस पानी को ड्रेन करके सिर्फ हम चावल डालेंगे चावल को डालने के बाद हम इसको चम्मच से अची तरह से सब मिक्स कर लेंगे और बस कूकर बंद कर देंगे जब सीटी आ जाए फिर हम इसको बंद कर देंगे अपने गैस का फ्लेम क्युंकि हमारा चावल अच्छा भिग गया था अगर आपने चावल अच्छे से नहीं भिगाया है फोरण आप पका रहे हैं तो आप सिम पर कुछ देर पका लेंगे देखिए हमारा चावल बन के तयार हो गया है इसको हम फॉरण ही डिश आउट नहीं करेंगे पांच एक मिनिन तोड़ा ठंडा हो जाए चावल सेट हो जाए तो ये देखे मैंने इस तरह से चावल डिश आउट कर लिया है बहुत ही खिला-खिला और बहुत ही जवदस सा चावल हमाला बन के तयार हो गया है और मैं इसमें उपर से एक लेयर प्यास की जो मैंने निकाल ली थी वो मैं बिचा रही हूँ इससे बहुत ही खुबसूरत ये चावल लगेंगे और खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा और दिखने में भी बहुत अच्छा लगेगा बस आप इस फ्राइड राइस को चालन के साथ खाएं, राजमा के साथ खाएं, चन्ने के साथ खाएं, शोर्बिदार गोश, शोर्बिदार चिकिन सब के साथ खाएं, ये बहुत ही अच्छा लगता है तो आप मेरी रेसिपी ट्राइ कीजिए और आप को कैसी लगी मेरी रेसिपी वो बताएं मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स फर वाचिंग मैं चानल, बाई